हाई फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू अज्यक्वेसन इंडिया तो अभी हम जात करने जा रहे हैं सीटेट दो हजार अठारा की तो देखिए जिन्होंने जिन्होंने एक्जाम दिया हैं सीटेट का तो उनके लिए बहुत ही अच्छी और गिड़ नीज आ चुके हैं दोस्तों कि यदि आपके कम मार्क्स बन रहे हैं यानकि पासिंग मार्क्स भी नहीं बन पा रहे थे तो आपके लिए बहुत ही अच्छी गुड़ नोज है कि अभी आपका पासिंग मार्क्स ना बनने के बाउजित भी आपका जो हैं वो सीटेट दो हजार अठारा में चैन किया जाने वाला हैं लेकिन कैसे होगा चैन ये मैं पूरी डिटस्ट देंगा तो बनेगा लाज तक और क्या सीटेट ने ने नियम निकाल दिये जिसके तहट यदि आपके पासिंग माक्स भी नहीं बन पा रहें तो भी आपका सीटेट 2018 में चैन किया जाएगा तो दोस्तो पूरी चर्चा करेंगे तो लोच तक देखेगा वीडियो को और यदि आपको दोस्तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो कर दीजिगा और यदि चैनल को सब्सक् पर दोस्तो अभी हम बात कर रहें सीटेट 2018 की कि यदि आपके कम माक्स बन रहे हैं तो आपका कैसे चैन हो चकता है सीटेट में तो इसके लिए क्या सीटेट अब किवार किया है जो है कि नए नियम लागू कर दी हैं जिससे आपका चैन हो सकता है वो भी कम माक्स बनने पर दोस्तो पहले तो मैं बात बता दूँ कि सीटेट 2018 में आपको नमबर मिलने जा रहा है नमबर यानि की बोनस के रूप में जमिलेगा यदि आपके जितने माक्स बन रहे हैं मातरक कम बन रहे हैं तो भी आपका चैन किया जाएगा और बोनस मिलने से जो दोस्तो अब्यारती प्रीटित भृएगी होनगे और यहां दोस्तो मैं बता दूँ को जो लिक्यत परिक्षा देंगे उसमें कॉम्पिटिशन बढ़ेगा फॉरी तेरह बात में बता दूँ तो जब जो लिकट परिक्षा में बैठने वाले हैं की पास हो जाएंगे उसके बास में कई अव्यार जा सकते हैं तो देखिए यहां पर जो है वह अभी complete नहीं हो पा रहा यानि कि आपका जो passing marks से वह complete नहीं हो पा रहा तो यहां पर देखिए क्या होगा कि आपके जो marks कम पढ़ रहे हैं उसमें बोनस भी दिया जाएगा सीटेट 2018 में क्योंकि दोस्तो कुछ ऐसे भी परसना देखने को मिलेते पेपर में जो की 9 दिसंबर को हुआ था अपना पेपर उसमें बहुत ज़्यादा ऐसे परसन आयते सामने जिसमें यहां पर बोनस का सवाल उठाएं और अभी आरते नहीं बहुत ज़्यादा ज़स्त से कुछनों पर यह आप पतिया दर्ज कर रही हैं कि हमको इन परसनों पर बोनस मिलना चाहिए दोस्तों यह अभी मांग चल लिए बोनस की जो कि आपको मिल रहा है लगबग 5-6 नमबर के रूप में तो यह इतना बोनस मिल रहा है तो उनको लिए खुसकबरी है जो कि इतने न पर कम पड़ रहे हैं तो कोई बात नहीं और जहां तक बात वी कंपिटिशन की देखे भीया लिकित परीक्षा में इतना कंपिटिशन नहीं बढ़ेगा जिहां दोस्तों छोड़े बहुत यहां पर अब्यारती जाएंगे सीटेट से क्वालिफाई करेंगे ऐसे भी लेकिन देखे कम नमबर बन रहे हैं इसकी भी कैसे फाइदा हो सकता हैं इसकी भी बात कर लेते हैं थोड़ी सी तो देखे कम नमबर हैं तो उसके लिए अभी क्या है कि आपको फोड़ा सा वेच करना पड़ सकता हैं क्यों कि यद्ज़ों यदि आंसर की रिजल्ट carnivalsूं में यहां पर आपके पांस से दस के बीच में बताया जा रहा है कि रिजल्ट आपका मिल जाएगा आपको देखने को और यदि इसमें कोई प्रोब्लम आ जाती है यानि कि आपको लग जाती है इसमें भी तो आपको नबर मिल सकता है और जिनके माक्स कम पढ़ रहे थे यानि कि सीटेट क्वालिफाइड नहीं हो पा रहा था तो उन्हें अभी यहां पर जो है वो लिकित परिक्षा म नहीं जाएगा competition जो हैं वो इतना हई भी नहीं रहेगा यह भी रेजन अन्यक बताए जाए हैं लेकिन सीटेट दो हजार अठारा की भी कम जो हैं वो कटप की वार कमी रहने वाली है पूरी तरह से चांस पहले भी बताए जा रहे थे और फिलाल भी बताए जाएंगे क्यों वह वह दो है उस समय निकलती जहां पर दोस्तु ऐश्मान मित्र भरती निकली वह थी साथ यहां पर कहीं ऐसी भरतिया थी बड़ी यो की सीधा-सीथा सीटेट की कटप को परभावित करने जा रही थी तो यहां पर इसी वज़र से सीटेट डाउन जा रहा है कटोप में वी तो यह रिजन शिद्ध करता है कि सीटेट अब की वार जो है वो ज़ादा अवेदन करता नहीं ले पाया है और वहां कटप को डाउन रखत रवाया रहा है तो दूस्तों जो यहाँ पर मैं बात बता दूँ तो टोपर भी कम होना ये भी बात सही है क्योंकि टोपर जो है वो कटप को हाई ले जाता है लेकिन टोपर यहाँ पर कम है तो यहाँ पर वो बात नहीं है कि सीटेट अब की वार हाई ले जाएगा अपनी कटप तोपर ही होता है वो जो कोटब को हाई ले जाता है और जो कम होते हैं जो श्यार वो यहां पर रे जाते हैं लेकिन अब की बार आपके लिए कम उश्यार वालों के लिए भी कुछ कबरी है यहां पर क्योंकि अभी उनका भी चैन हो जाने वाला है, इसके सीटेट में, तो देखे सीटेट से कौलिफाई हो जाएंगे, आप कम माक्स पर भी बने का बात, क्योंकि सीटेट ने अब की बार कुछ अलगी कर दिया हैं, आपके लिए, कम में हैं, कटोप और वो आपके हक में हैं, दोस्तो यहां पर अभी जो रिजल्ट डिकलेर हो जाएगा, उसमें आपको पता जल जाएगा कितने माक्स बन रहे हैं, लेकिन यदि आपको लग रहा है कि मेरे कौलिफाई हो जाँगा तो तो बहुत अच्छी बात ही, और यदि नई क्वालिफाई हो पाते हैं, थोड़े कहीं रिजन हैं, जो कि सीटेर दोहजा अटारा की पहले से ही कटोब डाउन ले जाते हैं, जैसे कि आईश्वान मित्रबरती टोप पर कम होना, अन्यवपर्चियों का निकलना, और यहां पर जल्दी एक बड़ी वेकेंसी की कोश्च ना करना, जो कि यहां पर सीटेर अचरा में ऐसे कहीं रिजन हमारे सामने आ जाते हैं, जो कि सीदा सीदा पर बाउचोडता हैं कटॉप पर, और यहां पर कटॉप डाउन ले जाता है, और कटॉप डाउन जाता है, तो आपके लिए खुसकब्री की बात ही क्योंकि कि कटॉप जैसे ही डाउन जाएगा, यहां पर वेटिंग जारी हो जाएगी, वो दोस्तो जो भी सेलेक्शन हो पाता है, वो पूरी तरह से उसमें नहीं हो जाता, तो वेटिंग भी आपके आनी कन्फरमी बात चल लिए हैं सीटेट 2018 में, तो दोस्तो यह बात बड़ी ही न्यूज महत्रपून थी आपके लिए, जो की आपके कम मार्ख्स बनने वाले हैं जिनको भी अभी चैन किया जाने वाला हैं और बहुत ही अच्छी तरिके से चैन किया जाने वाला हैं सीटेट 2018 में, तो दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कूल भी मत बूलेगा, तो जाती जाती चैनल को की जीघीना चैनल को सब्सक्राइब दन्यबाद वीडियों को देखने कलिए